आज के इस video में हम लोग एक बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सीखने जा रहे हैं। आज मैं आप लोगों को इस video में एक trick बताने वाला हूं और उस trick के पीछे जो क्लू है वो बताने वाला हूं। तो चलिए video शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मेरे हाथ में ये जो शेप है ये एक square है, ठीक है, square शेप का शीट है और इसको मैंने इसलिए शेड कर दिया है ताकि आप लोगों को दिखे, ठीक है। और इसका साइड जो है ट्वेंटी सेंटीमीटर है, यानी all sides twenty centimetre measure होगा। ये साइड और ये साइड दोनों साइड के मिड पॉइंट से इसको हम लोग आ, दो पार्ट में बांट देंगे, ठीक है। यानी इस square को हम लोग दो पार्ट में बांट देंगे और उसके बाद इसको हम लोग अरेंज करेंगे एक rectangle के रूप में। तो चलिए करके देखते हैं। इसको काटिएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये square था पहले और इसको हमने दो पार्ट में इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब हम लोग इसको अरेंज करेंगे एक rectangle के रूप में। अब आप देख सकते हैं कि ये पूरा एक rectangle के रूप में अरेंज हो चुका है। अब हम लोग इसका Perimeter फाइंड करेंगे। ये हम लोगों को बनाना है। पहले जो था फिगर इस तरह से था और उसके बाद हमने इसको दो पार्ट में इक्वली डिवाइड कर दिया यहाँ मिड पॉइंट से, और उसके बाद जाके इसको हमने rectangle के रूप में अरेंज किया। अब इसका हम लोगों को Perimeter निकालना है। तो Perimeter कैसे निकालेंगे वो हम लोग सीखेंगे और उसके पीछे जो trick है उसको हम लोग जानेंगे। हम जानते हैं कि Perimeter जो है square का क्या होता है, Perimeter of square equal होता है फोर इंटू साइड। तो इस फिगर का Perimeter, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसका ट्वेंटी सेंटीमीटर है, यहाँ लिख देते हैं ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो four into twenty centimetre equals eighty centimetre, मतलब इस फिगर का Perimeter अस्सी सेंटीमीटर हो जाएगा। लेकिन इसको हमने अरेंज किया अब बीच से डिवाइड करके एक rectangle के फॉर्म में, तो इसका Perimeter क्या होगा? तो आप देखिए कि यहाँ भी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, फिर यहाँ तक का भी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, यानी दोनों मिलके हो जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर। उसी तरह ये साइड भी rectangle का फोर्टी सेंटीमीटर होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी। और ये बीच से डिवाइड हुआ था, ये पूरा ट्वेंटी था तो बीच से हम लोगों ने इसको डिवाइड किया था, तो ये टेन सेंटीमीटर होगा और ये भी टेन सेंटीमीटर होगा। Perimeter of rectangle equals, rectangle का Perimeter क्या होता है, two into L plus B, तो टू इंटू लेंथ कितना है फोर्टी सेंटीमीटर, फोर्टी प्लस और ब्रेथ कितना है टेन, टेन सेंटीमीटर, तो two into fifty centimetre one hundred centimetre, यानी इस rectangle का Perimeter वन हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा। लेकिन अब हम लोग इसको एक ट्रिक का यूज़ करके बनाएंगे, तो चलिए उस ट्रिक को देखते हैं। पहले से हम लोग जानते थे कि साइड ऑफ square कितना है, rectangle का Perimeter क्या होगा, अगर इसको कभी भी कोई भी square हो और उसको अगर हम लोग बीच से डिवाइड करके और rectangle के फॉर्म में अरेंज करेंगे तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, Perimeter निकालने के लिए perimeter of rectangle equals simply five से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी five into side of the square, side of square मतलब five into twenty centimetre equals hundred centimetre. कोई भी ऐसा फिगर होगा और उसको इस तरह से डिवाइड करके नया rectangle फॉर्म किया जाएगा तो उसका Perimeter हम लोग आसानी से इस तरह से निकाल सकते हैं। क्योंकि आपको पता है कि जब भी आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स या एंट्रेंस एग्जाम्स में बैठते हैं तो टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है, तो इसलिए हम लोग इस ट्रिक का यूज़ करके आसानी से हम लोग पता कर सकते हैं Perimeter नए वाले rectangle का। ठीक है, I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए और हमारे चैनल से बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। Thanks for watching.